फ्रेंड्स यहाँ पर CBAC के Class 10 रो Class 2 के जितने भी स्टूडेंट है वो अपने रिजल्ट का बहुत बेसाबडी से वेट कर रहे होंगे अब उनके पने कुई डाउट है डीजी लोकर को लेकर प्लस उनके लिए एक दो बड़े बड़े अपडेट इस प्लीज वीडियो में बन जाया था बट एक बद ध्यान रखी का उन्होंने यहां पर मेरिट लिस्ट को नहीं निकाला अब यह पार देखिए कि CBAC भी हो सकता है कि इस बर आपनी मेरिट लिस्ट को नहीं निकाले मतलब क्या हुआ कि कौन हमारे इंडिया के टॉपर है कि इतने इस टूड़ेंगे 90 प सेबर में है यहां पर एगेंच में है फ्रेंड्स कुछ दिन से आप लोग यहां पर आपने रिजल का वेट कर रहे होंगा अब आपको पता होगा कि जून में सुप्रीम कोड में CBAC ने आपने डिस्ट को रखा था उसमें CBAC ने यहां पर एक पॉइंट बोला था कि हम आपन 12 और क्लास 10 दोनों का रिजल को डिकलेर करना है मतलब क्या हुआ कि CBAC अब आपका रिजल कभी वेनाउंस कर सकती है एक जेक डेट किसी को नहीं पता हो सकता हो 13 को भी हो जाए हो सकता हो 12 को भी हो जाए ऑके बट यह only expectation है बट CBAC को 15 तक anyhow आपका रिजल अनाउंस करना है तो अब आपको अपने रिजल देखने को बहुँ जल मिल जाएगा ओके आप यहां पर ध्यान रखिएगा आप मैं आपको बताता हूं कि आपको डीजी लोकर कैसे यूज करना है डीजी लोकर एक्ट्वली होता क्या डाउटनट पर होगा सभी मैस, केमेस्ट्री, फिजीक्स और बैलोजी डाउट्स का सफाय है बस सिंप्ली कोशिन के फोटो गीचो उसे क्रॉप करो और उसे सब्मिट करो बस तीन सेकेंड के अंदर आपको मिल जाएगा बीडियो सोलीशन तो यह क्लास 6 से लेकर 12 IIT NIT के ल लोग निकाल सकते हैं, जैसे ही आपका जीजिन CBC रिजल्ट एनाउंस करेगी, वैसे ही डीजिलोकर का जो आपका माक्सी पर लिंक होगा वो एक्टिवेट हो जाएगा, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, वो मैं आपको आगे बता दे रहा हूँ, सबसे पहले आप ल लोगिंग में क्लिक करना, ठीक है, यहाँ पर आपको मुवाइल नंबर, अधार कर्ड नंबर या फिर यूजर नेम ध्यान रखीगा, वोही मुवाइल नंबर डालना जो आपने अधार कर्ड में दिया होगा, अगर आपको याद नहीं है, तो आपना अधार कर्ड नंबर डालने के बाद आपको simply login करना हो ध्यान रखीगा आपको अपना अधारकर डालना आपने किसी parents का किसी बड़ों का नहीं उसके बाद आपको login पर click करना पड़ेगा उसके बाद आपको यहाँ पर जो अधारकर आपने डाला होगा उसमें आपका जो number register होगा उस वाले number पर यहान रखीगा उसके बाद आपको यहाँ पर कोई भी security pin डालना पड़ेगा आज six digit का चाहिए अपना roll number डाल लीजिए या पिर कुछ और डाल लीजिए आप लोग एक यहाँ पर pin डाल लीजिए उसको दोनों मतलब कॉलम में लिख लिए एक ही pin को ओके उसके बाद आपको दो step कीजी क्या करना है आपको यहाँ पर अपना roll number डालना है प्लस आपको आपना year तो year के डालेगा 2020 आपको year डालना है और roll number डालने के बाद जो कि आपके admit card में होगा उसको डालने के बाद आपको gate document पे click कर देना है जैसे ही आपको यहाँ पर gate document पे click कीजीए आपको उप time आप यहाँ से डाउनलोड भी कर पाएंगे तो यह वीडियो में मुझे यही बतानी थी आएपनों को वीडियो इंफरमेटिव लगी होगी friends I hope आपको यह पूरा अच्छे समझ में आया होगा जाएए आप लोग डिजलों को कोई श्माल कीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको original mark sheet भी देखने को मिल जाएगी और please आप लोग original का tension बिल्कुल भी नहीं लीजिए मैं आप सभी के लिए pray कर रहा हूँ आप लोग भी आपने लिए pray कीजिए आप सभी का result बहुत अच्छा आएगा और 15 तक कभी भी आपका result आ जाएगा ओके और please वीडियो को लाइक कीजिएगा आपने दोस्ते को सेयर की ये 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 येई